Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BPCL के बारे में, जो कि फ्राइडे के दिन क्लोजिंग देखने को मिली और चार रुपये से भी ज़्यादा की गिरावट के साथ क्लोजिंग नजर आई। और देखा जाए तो BPCL पिछले 15-20 दिन से इसी लेवल के आसपास संभलता हुआ हमें नजर आ रहा है। 425 का अपना अपना काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है और इसी लेवल के आसपास अच्छी खासी हमें खरीदारी भी देखने को मिल रही है। जो कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि BPCL पूरी तरह से प्राइवेटाइजेशन के कगार पे खड़ा है। कभी भी गवर्नमेंट्स की ओर से एक बड़ा अनाउंसमेंट आपको आता हुआ नजर आ सकता है और अगर कुछ बड़ा अनाउंसमेंट आया प्राइवेटाइजेशन को लेकर तो मुझे लगता है कि BPCL आपको रॉकेट बनता हुआ नजर आएगा, बड़े target देखने को मिल सकते हैं। जो कि देखा जाए तो रिसेंटली एक दिग्गज ब्रोकरेज की ओर से तगड़ा target BPCL के ऊपर बताया गया है, तो उसके बारे में मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा और आगे किस तरह की मोमेंटम share price के ऊपर मर्ज हो सकती है उसके बारे में पूरा एनालिसिस करेंगे। आगे कौन से लेवल पर रजिस्ट्रेशन एंड सपोर्ट आ सकता है इसके ऊपर भी हम डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नया है तो इसी जनरल इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम the economic time की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे कोटक सिक्योरिटी की ओर से जो BPCL के ऊपर target दिया है वो चार सौ पचास रुपये का target दिया है, जो कि फ्राइडे के दिन चार सौ पच्चीस रुपये के आसपास क्लोजिंग देखने को मिली। तो यहाँ से हमें पच्चीस रुपये आपके target कोटक सिक्योरिटी की ओर से आते हुए नजर आ रहे हैं और मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द ये target भी आपको अचीव होते हुए देखने को मिल सकता है। और अगर आपने ऊपर के लेवल पर खरीदारी करके रखी है BPCL में तो पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बढ़िया target आपको BPCL दिखा सकता है बहुत ही जल्द विद इन वन मंथ में भी मे भी शायद। और देखा जाए तो साथ में BPCL में अच्छी खासी खरीदारी भी हमें देखने को मिल रही है। अगर मैं बात करूँ फ्राइडे के दिन के कारोबार की तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं एनएसई की वेबसाइट के ऊपर मैंने BPCL को सर्च करके रखा हुआ है, जो कि फ्राइडे के दिन एक परसेंट के आसपास की गिरावट नजर आई थी। प्रीवियस क्लोजिंग की बात करें तो चार सौ तीस रुपये पचपन पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी। ओपनिंग की बात करें तो हमें ऑलमोस्ट फ्लैट ही ओपनिंग नजर आई थी चार सौ तीस रुपये के आसपास। हाई बनाया था चार सौ बत्तीस रुपये पच्चीस पैसे का और लो की बात करें तो चार सौ चौबीस रुपये पचास पैसे तक के लो भी नजर आ रहे हैं। और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिली वो चार सौ पच्चीस रुपये साठ पैसे पे। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन चालीस लाख नब्बे हज़ार क्वांटिटी ट्रेड हुई, जिसमें से डिलीवरी क्वांटिटी की बात करें तो तकरीबन पंद्रह लाख इक्यावन हज़ार क्वांटिटी हमें डिलीवरी क्वांटिटी नजर आ रही है आ रही है डिलीवरी परसेंटेज निकल के आ रहे हैं और थर्टी एट परसेंट के आसपास के डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो अच्छी खासी खरीदारी भी हमें देखने को मिल रही थी और अच्छा खासा कारोबार का सिचुएशन भी नजर आया था। अब हम चार्ट के ऊपर देखते हैं कि आगे किस तरह की मोमेंटम share price के ऊपर नजर आ सकती है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं BPCL का चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं। और अगर आप BPCL के चार्ट को देखोगे तो आपको एक अप ट्रेंड ही देखने को मिलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक ट्रेड लाइन ड्रॉ की है और BPCL कंटिन्यूसली इसी ट्रेड लाइन को फॉलो कर रहा है, जो कि रिसेंटली हाल ही में तकरीबन चार सौ अस्सी रुपये तक के हाई देखने को मिले थे हमें और वहाँ से हमें अच्छी खासी करेक्शन भी देखने को मिली। तकरीबन आप देख सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया चार सौ पच्चीस रुपये के आसपास काफ़ी टाइम से हमें संभलता हुआ BPCL नज़र आ रहा है। 425 का अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है तो मुझे लगता है कि यहाँ पे तकरीबन 420 415 के आसपास ही आपको संभलता हुआ नजर आ सकता है, जो कि यहाँ पे यही जो ट्रेड लाइन है, जो कि इसी ट्रेड लाइन के आसपास आपको काफ़ी टाइम से BPCL अच्छा खासा सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं बार बार इसी ट्रेड लाइन के आसपास संभल रहा है, तो हो सकता है अगर इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया तो इसी ट्रेड लाइन के आसपास संभलता हुआ आपको नजर आ सकता है। अभी दोस्तों खरीदारी करने का आप काफ़ी बढ़िया मौका है। यहाँ पे अगर इस ट्रेड लाइन को ब्रेकआउट दिया, जैसा कि आप देख सकते हो ऊपर की तरफ से मैंने एक ट्रेड लाइन ड्रॉ की है और यहाँ पे भी BPCL इसी ट्रेड लाइन को एज अ रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो रेंज भी काफ़ी नैरो हो चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे ब्रेकआउट की पूरी तरह से कगार पे खड़ा है BPCL. अगर यहाँ पे ऊपर की तरफ ब्रेकआउट आया तो मुझे लगता है कि पहला target 450 का और उसके ऊपर दूसरा target 480 तक का आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे दोस्तों आप खरीदारी कर सकते हैं। आपका जो एसएल रहेगा वो तकरीबन चार सौ पंद्रह रुपये के एसएल के साथ अपनी पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। आपका दस रुपये का रिस्क रहेगा और ऊपर की तरफ आपको जो target देखने को मिलेंगे वो तकरीबन आप देख सकते हैं, पहला target लोगे तो आपको पच्चीस रुपये का रिवॉर्ड मिलेगा, जो कि 425 पे ट्रेड कर रहा है। 450 तक का target लोगे तो पच्चीस रुपये का आपको यहाँ पे रिवॉर्ड मिल सकता है। और अगर अस्सी रुपये तक के आप target लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको तकरीबन पचपन रुपये तक के रिवॉर्ड मिल सकते हैं, यानी दस रुपये के रिस्क के सामने आपको पचपन रुपये तक के रिवॉर्ड मिल सकते हैं। तो यहाँ पे रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी बढ़िया है और पोजिशनली यहाँ पे ट्रेड करने का काफ़ी बढ़िया मौका है। तो दोस्तों मेरी राय रहेगी कि यहाँ पे आपको पोजिशनली दाव खेल सकते हैं, प्ले कर सकते हैं, BPCL को छोटे एसएल के साथ बड़ा target ले सकते हैं। तो इन लेवल को आपको वॉच आउट करना है, अपना स्टडी कंडक्ट करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेनी है, उसके बाद ही अपनी पोजीशन बनानी है दोस्तों। और आप अपना भी स्टडी कंडक्ट करें, उसके बाद ही किसी भी तरह का कोई डिसीजन ले। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नया है तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ZERODHA में आते तो फिर आप स्टॉक में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.